सपाने जिला पंचायत अध्यक्षपद के लिए घोशित किये प्रत्याशी मेनपुरी में समाजवादी पार्टी ने आज जिला पंचायत अध्यक्षपद के अपने प्रत्याशी घोशित कर सभी अटकलों पर बिराम लगा दिया है मेनपूरी के वाड संख्या आठ के सदस से जिला पंचायत मनोज यादव को पार्टी ने अपना उम्मीद वार घोशित किया है जिला द्यक्ष देविंद्र सिंग यादव ने पार्टी कारेले पर इसकी घोशना की महीं जिसके बाद सपासमर्थकों ने फूल मालाओं से मनोज यादव का स्वागत किया जिसके बाद जिला द्यक्ष ने कहा कि हमारे पास 20 की संख्या में सदस्य है कुल 16 जिला पंचायत सदस्य चाहिए चुनाफ के लिए हमारे पास 4 अधिक सदस्य है आगामी चुनाब में हमारा प्रत्याशी ही विजे होगा महीं प्रत्याशी मनोज यादव ने कहा कि मैं चुनाब जीतने के बाद सभी को साथ लेकर चलूँगा और पार्टी मेरे साथ है समाजवादी पार्टी इस बार भी चुनाब जीतने जा रही है समाजवादी पार्टी युवाओं को आगे बढ़ाने का काम कर रही है और हमारे मनुच जी सबसे युवा हैं और बहुत नेक आदमी हैं बहुत बिवार खुसल हैं इनके आने से जिले में समाजवादी पार्टी को बहुत बल मिलेगा और यहाँ पर मैंपुरी में समाजवादी पार्टी हमेशा चुनाव जीती रही है और इस बार भी बहुत अच्छे मतों से चुनाव जीतेंगे क्या लग रहा है आपको कितने वोट पढ़ने वाले हैं मनुच जादक की नाम पर हमार समाजवादी पार्टी के इस समय बीस बोट हैं और बीस बोट भी समाजवादी पार्टी के पढ़ेंगे अधरी राइटी अधर जीने और अधरी संसर जीने और जिले कि सभी सम्मानत विदार जीने और सभी सम्मानत पार्टी के पढ़ाद कारिकर्ट बनेता सभी के सभी यूग से हमें आज यह जिम्मेदारी दी गई है और हम कोसिस करेंगे सब को साथ लेकर चलेंगे चलेंगे और सब का विश्वास भी हम पर हैं आप नविवक हैं बहुत बड़ी जिम्मेदारी पार्टी ने आपको सब्सक्राइब कैसे करेंगे विकास मेंपुरी का हलांकि अवाजरे पार्टी ने हमेशा हर छेतर में कम किया है तो हम भी यही कोसिज करेंगे कि ज्यादा सब्सक्राइब हैं और अपनी पार्टी को मोनी राष्टी अद्दश्जी को मुझूद करेंगे यही मेरा संकलब है पार्टी का टिकट आपकी नाम पर सब की केरपा है वह सासिरवाद है आपको कैसा लाए आप बहुत अच्छा मैसूस हो रहा है कितने बोटे से जीत रहे आप जब तीन तारिक को अधरी अधर जी ने कहा था भी हमारे पच्छे में पार्टी के पच्छे में 20 बोट पढ़ेंगे टॉप स्टोरी ब्यूरो के लिए मेंपुरी से संजेश शर्मा की रिपोर्ट